हलो दोस्तों कैसे हैं आयों बहुत अच्छे होंगे तो वीडियो की शुरवाद ब्यूटिफल से लंटाना फलावर्स के साथ ये प्लावर्स जो हमें पूरा समर फूल देता है अब भी फूल आ रहे है मेरे प्लावर्स के उपर तो विंटर्स जैसे स्टार्ट होता है बहुत स्टार्ट तो देते रहेंगे थो समर के अक्वार्डिंग जो है कम फुलाव्रींग होती है, तो आज मैं बात करेूँगे एक बहुत ही ब्यूटिफुल fiance अपराजीपल सा अपराजीटा जो है समर के अंदर बहुत सारे हमें फुलावर्स जबनी होई है, जैसे ही अपराज प्राजिता का नीला फूल करता है परिशानियों को दूरी एक कहावत बनी हुई है जैसे है प्राजिता का प्लांट जो सर्दी स्टार्ट होती है तो हमारा प्लांट है थोड़ा सा डॉर्मैंसी पीरियोड में चला जाता है इसकी ब्रैंचेज जो है थोड़ी सी सूखने लग सीट बट बनाना स्टार्ट हो जाता हो जैसे इस जा गैसे सीट बरोट वता है बाकि सीट लग और जाएगा और जैसे ही इसके फूल खिलने के बाद सूपने लगते हैं तो उन्हें भी आप हटाते जाएगा तहां कि आपके प्लांट के अंदर फूल एनर्जी बनी रहे अपने प्लांट के लिए तो जैसे ही सीट पॉट बनेंगे तो ये पूरा एनर्जी जो है उन सीट पॉ अगर आप थोड़ी सी नाइट्रोजन की मातरा भड़ा देंगे तो आपका प्लांट हेल्दी भी रहेगा और फ्लाविंग भी रियरली करता रहेगा समर की तरह तो फ्लावरिंग नहीं होगी बट कुछ प्लांट के उपर जो है फ्लावरिंग अभी भी बनते जाएंगे इस प्लांट के अंदर कुछ ने कुछ डालते जाएंगे हर 15- 20 दिन के अंतराल के अंदर तो आपका प्लांट जो है अच्री फलावरिंग भी करता रहेगा और कभी भी खराब नहीं होगा तो आप अपने प्लांट के आंदर मस्ट्र केक जो है जबे सकते हैं उसका पावडर liquid देना है अगर आप में थोड़ा सा थिक layer डाल दी उसकी तो आपके plant के अंदर fungus लगने का डर है तो फिर root rot हो जाएगा आपका plant तो आपने उसका जो 110 की ratio में एक mug जो है आपने लेना है liquid का और 10 mug जो है आपने डालने है पानी के तो इस तरह से आपका plant है नहीं मरेगा और अच्छा भी रहेगा health अच्छी रहेगी और आपका plant है new new पतियां और new new branches बनाता रहेगा अगर आपका plant pot में लगा है तो इस pot को आप full sun में रख दीजिएगा क्योंकि इस plant को अभी full sun की जरूरत होती है तो अगर आपका plant जमीन में लगा हुआ तो फिर यह possible नहीं होता तो आप उस plant की जो है liquid form में जहां फिर गोबर की खा दे सकते हैं और नाइट्रोजन potassium phosphorus आपको mustard के क्यों मिल जाएगा उसको भी आप powder foam जा किस तरह से भी दे सकते हैं यह आपके उपर depend करता है यह देखे मेरे plant के अंदर seed pot की इतनी जरूरत नहीं होती है कुछ seeds की जरूरत होती है इसके according आप seed pot रख लीजिएगा तो इस तरह से आप इन tips को follow करेंगे तो आपका plant पूरा साल बना भी रहेगा और कुछ ना कुछ flowering भी होती रहेगी और seed pot जैसे जैसे हटाते रहेंगे तो पूरी energy और new branches बनाने में लगा देगा और फूल भी आते रहेंगे तो इस तरह से आप अपने plant के अंदर डाल सकते हैं चाय की पती को भी डाल सकते हैं जो हमें use की हुई पती होती है वो अच्छे से धूप में सुखा करके आप दे सकते हैं आपके plant के अंदर इदिके मैंने seed pot भी plant के अंदर ये चीज़ें हम फॉलो करेंगी तो मारा plant है जो अच्छे से बना भी रहेगा और इसकी जो नहीं branches आती रहेंगी इस तरह से new new फूल भी आते रहेंगे और health भी मेरे plant की बहुत अभी अच्छे इस दिख रहे हैं अभी तो मेरा plant थोड़ा सा dormancy में कम ही है इतनी branches इसकी सूखी नहीं है health अच्छी है मेरे plant की तो अगर आपके plant की इस तरह से health अच्छी चाहिए तो आप सूखी हुए फूलों को अटाते जाए सीट पॉट को अटाते जाए और गोबर की खाज यूज करिएगा और या फिर mustard cake भी दे सकते हैं चाहे की पती दे सकते हैं इस इसे बहुत सारे फूल भी आते रहेंगे आपके plant के अंदर तो इन चीजों का अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान करेंगे अपने plant के अंदर बहुत सारी फूल का लिए भी ले सकते हैं बट कमी थोड़ी से कम हो जाते हैं फूल इसके बट आते रहते हैं तो मैं करती हूँ इ अपने plant के अंदर एपलाई तो अगर आप भी करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक शेयर जरू करिएगा और टिप्स को फॉलो करिएगा तो प्लांट को जरूर लगाएगा शो प्लांट है तो मिलेंगे एक नई अपलोड के साथ तो मैं इसको दे वीडियो तो मुझे लगता है आपके लिए हएल्फुल रहा होगा मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ दिल दे टेक अब ओइबाई कि c हुछ गुल और देके हें कुछ रोजस्त के प्लांट है तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ नई टॉप कर साथ अपना अपनों हुआ से चाह हुआ नहीं कitating अ कर दो एक हमें नहीं हमें से अटेखिश एक नहीं जा कि उड़राईयर जहीं कि वगपे से दो एक ब्रौन कर सब्सक्राण है